हेलो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी से बताना चाहता हूं कि Standup Classes का एक और नया चैनल बन चुका है, जहां पे डेली आपके एग्जाम सिलेबस से रिलेटेड टॉप लेवल के जीके और करंट अफेयर्स के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, ताकि जो आपकी एग्जाम की तैयारी है वो और बेहतर से बेहतर हो सके। सो प्लीज़ इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर के नए चैनल को Subscribe कर लीजिए और साथ में वहाँ पर जितनी भी वीडियोज़ दी गई हैं सभी वीडियोज़ को देख लीजिए, क्योंकि सभी वीडियोज़ आपके एग्जाम के लिए बेहद और बेहद महत्वपूर्ण है। और जैसा प्यार और सपोर्ट आपने Standup Classes को दिया है, ठीक वैसा ही प्यार और सपोर्ट आप इस चैनल को भी जरूर दीजिएगा Subscribe करके। इस चैनल का नाम है ऑनलाइन स्टडी हब। और आज के क्लास का जो है, यदि आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का वीडियो चाहिए तो आपको इसी चैनल पे देखने को मिल जाएगा। सो जाइए देख लीजिए। और चलिए आज का वीडियो हम लोग शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, जय हिंद and welcome back to Standup Classes. So कैसे हैं आप सब, उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो दोस्तों एक बार फिर से उपस्थित मैं आप सभी के साथ में लेकर के कुछ फेमस बुक्स एंड ऑथर्स का पार्ट टू। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि ये जो टॉपिक है ये हमारे एग्जाम के लिए बेहद बेहद और बेहद महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ से हमारे एग्जाम में हर बार एक से दो क्वेश्चंस आते ही आते हैं। तो यदि आपने इसका पार्ट वन नहीं देखा है तो मैंने यहाँ पे ऊपर आई जो बटन दिख रहा है, आई बटन, यहाँ पे मैंने पार्ट वन का लिंक दे दिया है, आप देख लीजिएगा। बाकी इस वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा ताकि कोई भी जो है पॉइंट आपसे मिस ना हो सके। सो चलिए आज का वीडियो हम लोग शुरू करते हैं। चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दीजिए और अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि हर एक वीडियो बनाने में थोड़ी सी मेहनत लगती है। सो चलिए क्लास की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे जो हमारी सबसे पहली पुस्तक है दोस्तों वो है सब्सटेंस एंड द शैडो। किसकी है? दिलीप कुमार जी की, ठीक है। तो सब्सटेंस एंड द शैडो पहली पुस्तक है इनकी। दूसरी पुस्तक है विक्रम सेठ अ सूटेबल बॉय, नाम याद कर लीजिएगा। उसके बाद अटल बिहारी वाजपेयी जी की ये दोनों पुस्तकें बेहद महत्वपूर्ण है, हर बार लगभग एग्जाम में पूछी जाती हैं। पहली पुस्तक है राजनीति के रपटीली राहें और दूसरी पुस्तक है संसद के तीन दशक, ठीक है, याद कर लीजिएगा। उसके बाद अनीता देसाई जी का, इनका भी पुस्तक लगभग हर बार पूछा जाता है, जो लोग एग्जाम दिए हैं कई बार उनको पता होगा। कौन सा है? क्राई द पीकॉक, पुस्तक का नाम क्या है? क्राई द पीकॉक। उसके बाद है अरविंद घोष जी का। अरविंद घोष भी जो है काफ़ी फेमस राइटर हैं, इनकी भी जो है कई बार पूछा गया है। तो सबसे पहली पुस्तक कौन सी है? New lamps for old. Old नहीं है, यहाँ पे देख लीजिएगा, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, न्यू लैम्प्स फॉर ओल्ड। उसके बाद है लाइफ डिवाइन एन, ठीक, क्या नाम है? लाइफ डिवाइन एन, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला है संजीव रेड्डी जी का। संजीव रेड्डी जी का जो पुस्तक है वो है विदाउट फियर और फेयर, ठीक है, क्या है? विदाउट फियर और फेयर। उसके बाद है उमा शंकर जी का, उमा शंकर जोशी जी का कौन सी पुस्तक है? निशित, क्या नाम है? निशित। उसके बाद है आर वेंकटरमन, तो आर वेंकटरमन जी का कौन सा है? माई प्रेसिडेंशियल ईयर्स, ठीक है। आर वेंकटरमन का पुस्तक का नाम क्या है? माई प्रेसिडेंशियल ईयर्स, ठीक है, याद कर लीजिएगा। उसके बाद है आपका आर के नारायणन, काफ़ी फेमस राइटर है, आपको भी पता होगा। और सबसे ज़्यादा आर के नारायणन जो है स्टोरीज के लिए फेमस हैं, स्टोरी राइटर थे, ठीक है। पहली पुस्तक है मी संपत, उसके बाद है दी गाइड, माई डेज, ठीक है, दी गाइड कई बार पूछा गया है। उसके बाद दी वेंडर ऑफ स्वीट्स, ये भी कई बार पूछा गया है। The dark room, टेलिस्मैन, ठीक है। उसके बाद है मालगुडी डेज, ये तो हमेशा पूछा जाता है मालगुडी डेज, ठीक है, याद कर लीजिएगा सभी पुस्तकों को। कौन सा? मालगुडी डेज काफी फेमस है। उसके बाद है अरुंधति राय जी का, ठीक है। तो जो अरुंधति राय, ये भी काफ़ी फेमस राइटर हैं, इनके बारे में भी जरूर पढ़ लीजिएगा। पहली पुस्तक कौन सा है? The God of small things, ठीक है, the God of small things और एन ऑर्डिनरी पर्सन्स गाइड, ठीक है, याद कर लीजिएगा। दो पुस्तकें हैं, the God of small things और एन ऑर्डिनरी पर्सन्स गाइड। उसके बाद है किरण बेदी, ठीक है, किरण बेदी जी का भ्रष्टाचार भारत छोड़ो पुस्तक नाम याद कर लीजिएगा। उसके बाद नीरज सी चौधरी का, ठीक है, तो नीरज सी चौधरी का कौन सा है? पैसेज टू इंग्लैंड, ठीक है, कौन सा है? Passage to England. उसके बाद है राही मासूम रज्जा जी का, तो राही मासूम रज्जा जी के पुस्तक का नाम क्या है? नीम के पेड़, ठीक है, याद कर लीजिएगा। अगला पुस्तक देखिए, अगला पुस्तक है चौधरी चरण सिंह का, क्या नाम है देख लीजिए पुस्तक का, economic nightmare of India, economic nightmare of India नाम याद कर लीजिएगा पुस्तक का। उसके बाद है नटवर सिंह का, ठीक है, तो नटवर सिंह जी का कौन सा पुस्तक है? One life is not not enough, ठीक है, क्या है? One life is not enough. अगला है बाल गंगाधर तिलक जी का गीता रहस्य, बहुत ही फेमस पुस्तक है, हर बार पूछा जाता है, याद कर लीजिएगा। क्या कौन सा है? गीता रहस्य। उसके बाद है अनिरुद्ध भट्टाचार्य आचार्य जी का है, ठीक है, तो अनिरुद्ध भट्टाचार्य जी का कौन सा है? कैंडिडेट, क्या पुस्तक का नाम है? कैंडिडेट, याद कर लीजिएगा। उसके बाद है संजय बारूद जी का, संजय सॉरी संजय बारूद जी का पुस्तक का नाम कौन सा है? एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर, कौन सा है? एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर, याद कर लीजिएगा। और इस पर पुस्तक भी सॉरी मूवी भी बनी थी, आपको पता होगा। और ये एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर किस पे लिखा गया है? आपको भी पता है, मनमोहन सिंह जी पे ये पुस्तक लिखा गया है। उसके बाद है मैरी कॉम, मैरी कॉम जी के द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई है? अनब्रेकेबल, कौन सा है? अनब्रेकेबल, याद कर लीजिएगा। ऐसे पुस्तकें हर बार एग्जाम में पूछी जाती हैं, ठीक है। बाद में मैं नहीं कहूँगा आपसे कि ये क्लास इंपॉर्टेंट था कि नहीं, क्योंकि जिनको समझना है कि ये क्लास इंपॉर्टेंट है कि नहीं वो समझ जाएंगे, ठीक है, कि ये क्लास इंपॉर्टेंट है कि नहीं। तो रिक्वेस्ट करता हूँ कि जैसा मैंने आप सभी से कहा था कि नोट बनाते हुए चलिए, तो इस क्लास का भी नोट जरूर बना लीजिएगा। जितने भी फेमस लोग हैं जिनका आप देख रहे हैं, जिनकी द्वारा पुस्तकें लिखी गई हैं, सबको याद जरूर कर लीजिएगा। उसके बाद है के गिरी प्रकाश, ठीक है, के गिरी प्रकाश जी द्वारा लिखा गया है काफ़ी टेबल। अगला है अमृता प्रीतम, अमृता प्रीतम जी ने कौन सी पुस्तक लिखी है? डेथ ऑफ अ सिटी, क्या है? डेथ ऑफ अ सिटी। उसके बाद है अशोक गुप्ता, अशोक गुप्ता द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई है? अ बिलियन इज इनफ, क्या है? अ बिलियन इज इनफ. उसके बाद है जवाहरलाल नेहरू, यानी पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा कौन सा लिखा गया है? A bunch of old letters, a bunch of old letters. उसके बाद है गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है, गोपाल कृष्ण द्वारा कौन सा लिखा गया? बर्थ ऑफ सिनेमा, कौन सा है? बर्थ ऑफ सिनेमा, सॉरी ये गोपाल कृष्ण गोखले नहीं है, ये दूसरे गोपाल कृष्ण है, ठीक है, याद कर लीजिएगा। तो गोपाल कृष्ण द्वारा कौन सा लिखा गया? बर्थ ऑफ सिनेमा। उसके बाद है नेहा भुवानिया, नेहा भुवानिया द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई है? गाइड टू प्राइवेट इक्विलिटी, ठीक है, याद कर लीजिएगा, कौन सा है? गाइड टू प्राइवेट इक्विलिटी। उसके बाद है चेतन भगत द्वारा पुस्तक लिखा गया हाफ गर्लफ्रेंड, जिस पे मूवी बन चुकी है, आपने मूवी जरूर देखी होगी। उसके बाद है आपका सचिन तेंदुलकर जी द्वारा जो पुस्तक लिखी गई है, इसे जरूर याद कर लीजिएगा, हमेशा पूछा जाता है। प्लेइंग इट माई वे, अभी पिछला एग्जाम हुआ था उसमें भी पूछा गया था, जो लोग एग्जाम दिए उनको पता होगा और जो लोग दिए वो कमेंट करके जरूर बताएंगे कि पूछा गया था कि नहीं सचिन तेंदुलकर जी का ये पुस्तक प्लेइंग इट माई वे, ठीक है। उसके बाद महात्मा गांधी जी द्वारा लिखा गया, ये भी पूछा गया था। महात्मा गांधी जी द्वारा जो ये लिखा गया ये इनकी आत्मकथा है, ठीक है। क्या नाम है पुस्तक का? माई एक्सपेरिमेंट्स विद ट्रूथ, ठीक है, याद कर लीजिएगा। क्या पुस्तक का नाम है? माई एक्सपेरिमेंट्स विद ट्रूथ। उसके बाद है शरद चंद्र चट्टोपाध्याय द्वारा लिखा गया है चरित्रहीन। क्या लिखा गया है? चरित्रहीन। उसके बाद नसरुद्दीन शाह जी का देख लीजिए। नसरुद्दीन शाह क्या लिखा है इन्होंने? देन वन डे। पुस्तक का क्या नाम है? Then one day. उसके बाद है खुशवंत सिंह। खुशवंत सिंह द्वारा लिखा गया ट्रेन टू पाकिस्तान। अगला पुस्तक है जसवंत सिंह द्वारा, इन्होंने लिखा है इंडिया अ रिस्क। क्या है? इंडिया अ रिस्क। उसके बाद है आपका एस राधाकृष्णन। तो एस राधाकृष्णन द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई है? हिंदू हिंदू व्यू ऑफ लाइफ, ठीक है, हिंदू व्यू ऑफ लाइफ। उसके बाद है कलहर द्वारा लिखी गई है राज तरंगिणी। क्या पुस्तक का नाम है? राज तरंगिणी। अगला पुस्तक है कार्ल मार्क्स द्वारा, ठीक है, तो कार्ल मार्क्स द्वारा जो पुस्तक लिखी गई है ये भी काफ़ी फेमस है और लगभग जो है सौ बार से ऊपर आपके एग्जाम में ये पूछी गई होगी। कौन सा है? दास कैपिटल। कौन सी पुस्तक है? दास कैपिटल, याद कर लीजिएगा। चलिए अगला देख लीजिए। अगला है कालिदास द्वारा देख लीजिए कौन कौन सी पुस्तक लिखी गई है। मेघदूत, मालविकाग्निमित्र, ठीक है, उसके बाद है रघुवंशम, कुमार संभवम, अभिज्ञान शाकुंतलम। देखिए ये तो सबसे फेमस पुस्तक है, लगभग जो है बहुत बार आपकी एग्जाम में ये पूछा गया होगा, अभिज्ञान शाकुंतलम। उसके बाद है ऋतु संहार, उसके बाद है विक्रम वंश। कौन सा है? विक्रम वंश। चलिए उसके बाद देख लीजिए कुलदीप नायर द्वारा लिखा गया है। तो कुलदीप नायर द्वारा कौन सा लिखा गया है? इंडिया द क्रिटिकल ईयर्स, ठीक है। उसके बाद है द जजमेंट, उसके बाद इंडिया हाउस है, फिर बियॉन्ड द लाइंस है, उसके बाद एन ऑटोबायोग्राफी, ठीक है, याद कर लीजिएगा। ये एक ही पुस्तक है, यहाँ पे देख लीजिए बियॉन्ड द लाइंस ऑटोबायोग्राफी है ये, ठीक है, एन ऑटोबायोग्राफी। उसके बाद देख लीजिए अगला है मनोहर गलगांवकर द्वारा लिखा गया है, ठीक है। तो मनोहर गलगांवकर द्वारा लिखा गया मैन हु किल्ड गांधी। तो मैन हु किल्ड गांधी किसने मारा था? नाथू ने मारा था। चलिए उसके बाद देख लीजिए सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ये भी काफ़ी फेमस कवि रहे हैं, ठीक है। अनामिका इन्होंने लिखा है, गुंजन लिखा है, परिमल लिखा है, जूही की कली लिखा है। उसके बाद है सलमान रुश्दी। तो सलमान रुश्दी द्वारा लिखा गया है मिडनाइट चिल्ड्रन, ठीक है, सॉरी मिडनाइट चिल्ड्रन है ये, यहाँ पे गलत हो गया है। उसके बाद है सेम, उसके बाद दी सैटेनिक वर्सेस, क्या है? दी सैटेनिक वर्सेस। चलिए उसके बाद है रविंद्रनाथ टैगोर। इनकी पुस्तक पुस्तकें जो है हर बार पूछी जाती हैं एग्जाम में, कोई भी मतलब एग्जाम नहीं होगा जिसमें इनकी पुस्तकें ना पूछी जाती हों, चाहे वो Navy S S R M R हो या फिर डबल ए हो या फिर एयरफोर्स का कोई एग्जाम हो, एक्स वाई ग्रुप का, ठीक है। तो लगभग जो है रविन्द्रनाथ टैगोर जी की सभी पुस्तकें पूछी जाती हैं। तो कौन सी पुस्तक सबसे पहली है? गीतांजलि, आपको पता होगा कितनी बार ये आपके एग्जाम में पूछा गया है। उसके बाद कौन सा है? क्रिसेंट मून, ये भी पूछा गया है। द गार्डनर, उसके बाद चंडालिका, द हंग्रो स्टोन्स, ठीक है। उसके बाद है दी कोर्ट डांसर, फिर किंग ऑफ डार्क वेवर, उसके बाद है पोस्ट ऑफिस, ये भी पूछा गया है। देखिए पोस्ट ऑफिस भी कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है। जो जो पूछा गया है मुझे अच्छी तरह याद है, मैं आपको बताता चल रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद है द रिलीजन ऑफ मैन, यानी जो है इंसान का धर्म। चलिए उसके बाद अगली पुस्तक है मुंशी प्रेमचंद द्वारा, ठीक है। तो मुंशी प्रेमचंद जी द्वारा जो पहली पुस्तक है वो है रंगभूमि, कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है। गोदान, शतरंज के खिलाड़ी, ये भी पूछा गया है। गबन पूछा गया है, कायाकल्प है और प्रेमाशय है, ठीक है। चलिए उसके बाद है सरोजनी नायडू, सॉरी सरोजनी नायडू, नायडू जी द्वारा जो पुस्तक लिखी गई है वह है पहला दी गोल्डन थ्रेशोल्ड, ठीक है, याद कर लीजिएगा। उसके बाद है the bird of time, the broken wing, the songs of India, ठीक है। उसके बाद अगली पुस्तक है सुभाष चंद्र बोस जी द्वारा। तो सुभाष चंद्र बोस जी द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई है? The Indian struggle. तो फाइनली ये हमारी लास्ट पुस्तक थी आज के क्लास में, बस इतना ही। कैसा लगा आज की क्लास हमें कमेंट करके जरूर बताएगा। वीडियो पसंद आया हो तो जैसा मैंने आपको कभी सभी से कहा था कि वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को, और साथ में शेयर भी कर दीजिएगा ताकि अपनी आपके फ्रेंड्स को भी मिल सके। बाकी चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और जा करके नए चैनल पे इस जो है क्लास का आप M C, M C Q question या फिर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जरूर देख लीजिएगा जो आपके एग्जाम के लिए बेहद महत्वपूर्ण है।